श्री नारेंद्रमोदी जी नमस्कार केंद्रियम मंत्री मंदल के मेरे सहयोगी श्री अश्वीनी वैष्टनव जी राजीव चंद्रशेकर जी असम और गुजरात के मुख्य मंत्री टाटा ग्रूप के चैर्मेन श्री एन्चंद्रशेकर न स्वीजी पावर के चैर्मेन बेलायन स्भईयाजी केंद्र राज्य एबम इंद्रश्टी से जुड़े अन्य सर्वीबरे अब देवी और सजनौ आज का ये दिन आईतिहासिक है आज हम इतिहास भी रच रहे हैं और उजवल भविश्की तरफ एक बहुत बड़ा मजबूत कदम भी उठा रहे हैं आज सेमी कंड़क्टर मेनिफेक्टरिंग से जुड़े करीब सबा लाग करोड रुप्य के तीन बड़े प्रजेश का सिलान्या सुबा है गुजरात के धौलेरा और सानन में सेमी कंड़क्टर फैसिलिटी हो असम के मोरी गाओं में सेमी कंड़क्टर फैसिलिटी हो यह भारत को सेमी कंड़क्टर फैसिलिटी हो मैं सभी देशवासियों को इस महत्वपुण पहल के लिए इस महत्वपुण शुरुवात के लिए एक मजबुत कदम के लिए इस आयोजन को ले करके बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ आज इस कारकम में ताइवान के हमारे साथी भी वर्चियल रुप से शामिल हुए है मैं भी भारत के इन प्रयासों से काफी उत्षाईत हूँ साथियों इस अभुद्पुर्व अउसर पर हमारे साथ देश के साथ से ज्यादा कॉलेज, यूनिवर्सिटीज और एजुकेशन इंस्टिटूट भी जुड़े हुए हैं यह अपने आप में एक रिकॉर्ड ही है मैंने मंत्राले से विशेद अग्रह किया था कि आज का एक कारकम देश के नवजवानों के सपनों का कारकम है और इसलिए जादा से जादा संख्या में आज इस कारकम में हमारे युवाओं को जोड़ना चाहिए आज का आयोजन भले ही सेमी कंड़क्टर प्रोजेक्ट की शुरुवात का हो लेकिन बविश्य के भारत के असली स्टेक होल्डर्स अगर कोई है तो ये मेरे सामने बैठे हुए मेरे युवाओं मेरे नवजवान मेरे स्टूडन्स यही मेरी भारत की शक्ती है इसलिए मेरी इच्छा थी कि भारत के चात्र इस ऐत्यासिक छणके साक्षी जुरूर बने आज वो देख रहे हैं कि भारत किस तरह प्रगती के लिए आत्मन निर्भरता के लिए ग्लोबल सप्लाई चेन में अपनी मजबूत उपस्तिती के लिए चौद तरफा काम कर रहा है इन प्रयासों से उनका भी आत्मविश्वाद बढ़ेगा और आत्मविश्वाद से भरा युआ कहीं भी हो वो अपने देश का भाग्य बदल देता है मैं इस कारकम में देश के कोने कोने से शामील प्रतेक शात्र का स्वागत करता हूँ उनका अभिनंदन करता हूँ फ्रेंड्स 21 सदी टेक्नलोजी ड्रिवन सेंचुरी है और एलेक्ट्रोनिक चीप के बिना उसकी कलपना भी नहीं की जा सकते हैं मेड इन इंडिया चीप डिजाइन इन इंडिया चीप भारत को आत्मंदिर भारता की तरफ से ले जाने में आधुना ता की तरफ ले जाने में यह बहुत बड़ा सामर्थ पैदा करेगी पहली दूसरी और तीसरी आउद्योगी क्रांती के सबाएश भारत अनेक कारणों से पीछे रह गया था लेकिन अब भारत इंडस्ती फोर पॉइंट ओ चौथी अवद्योगी क्रांती के नित्रुत्रों के हिरादे से आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ रहा है हम एक पल भी गवाना नहीं चाहते हैं और हम कि इस दिशा में कितनी तेजी से काम कर रहे हैं आग का ये कारकम इसका भी एक उदाहारण है हमने दो साल पहले सेमी कंड़क्टरन मिशन शुरू करते हुए इनिश्टिव्ट लेने की गोषणा की इसके कुछी महिनों में हमारे पहले एमोज साइन हो गए और आज सिर्फ कुछ महिनों के भीतर हम तीन प्रोजेस का सलान्यास कर रहे हैं इंडिया कमेट्स इंडिया डिलिवर्स एंडिया के बस कुछ देशी आठ सेमी कंड़क्टर्स की मैनिफेक्टरिंग कर रहे हैं और कोरोना ने हमें दिया है कि दुनिया को एक रिलायबल और रेजिनियन्स सपोर्ट सप्लाइच चेन की सक्त जरूरत है भारत इसमें एक बहुत बड़ी भूम का निभाने के लिए तत्पर है भारत पहले एक स्पेस नुक्लियर और डिजिटल पावर है आने वाले समय में हम सेमी कंड़क्टर सेक्टर से जुड़े प्रोडक्ट का कॉमर्शियल प्रोडक्शन करेंगे वो दिन दूर रही जब भारत इसमें भी एक ग्लोबल पावर बनेगा भारत अभी जो फैसले ले रहा है जो नीतियां बना रहा है उसका भी हमें strategic advantage मिलेगा हमने ease of doing business को बढ़ावा दिया है हमने कानूनों को आसान किया है बीते वर्षों में हमारी सरकार ने चालीस हजार से ज़्यादा compliance खत्म किये हैं भारत में निवेशकों के लिए FDI के नियम भी आसान हुए है defense, insurance और telecom जैसे sectors में FDI policy को और liberal किया गया है हाल के वर्षों में हमने electronics और hardware manufacturing से उसमें भी अपनी position को और मजबुत किया है large scale electronics manufacturing और IT hardware के लिए PLI schemes हो electronic components के लिए schemes हो या फिर electronics manufacturing clusters हो इन सभी में भारत ने incentives देकर electronics ecosystems को तरक्की के नए अवसर दिये है आज भारत पूरी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा mobile phone manufacturer है इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए नेशनल रिसर्च फांडेशन की स्थापना भी किये है इन्डिया AI मिशन का भी तेजी से विस्तार होने जा रहा है यानि हम सिर्फ technology adoption नहीं technology advancement के रास्ते पर भी बढ़ रहे हैं साथियों semi conductor industry का सबसे ज़्यादा लाब अगर किसी को मिलने वाला है तो वो हमारे भारत के युवा है semi conductor industry communication से transportation तक कई sectors जुड़े होते हैं global economy में भी इस industry से कई billion dollar का revenue और employment generation होता है यानि cheap manufacturing सिर्फ एक industry मात्र नहीं है ये विकास का वो द्वार खुलती है जो असीम संभावनाओं से भरा हुआ है इस सेक्टर से ना सिर्फ प्रगती होने वाली है आज दुनिया भर की सेमी कंड़क्टर चिप के पीशे जो डिजाइन है और उस डिजाइन के पीशे का जो दिमाग है वो दिमाग अधिकाउश भारत के युवाका ही है इसलिए आज जब भारत सेमी कंड़क्टर मेनिफेक्टरिंग के खेतर में आगे बढ़ रहा है तो हम टैलेंट इकोसिस्टिम की इस साइकल को एक प्रकार से कम्प्लीट कर रहे हैं आज अभी इस कारकम में हमारे साथ जुड़े हुए युवा ये जानते हैं कि कैसे आज देश में उनके लिए नई नई संभावनाए बन रही है नए आउसर मन रहे है स्पेस का सेक्टर हो मैपिन का सेक्टर हो भारत ने अपने युवाओं के लिए इन सेक्टर्स को पूरी तरह खोल दिया है हमारी सरकार ने स्टार्ट अप इको सिस्टिम को जो इंसेंटिव दिये हैं जो प्रोथ साथ है वो अबुद्पूर्वा है और इसी का कमान है कि इतने कम बर्षों में भारत गुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप इको सिस्टिम बन गया है अब आज के इस आयोजन के बाद सेमी कंड़क्टर सेक्टर में भी हमारे स्टार्ट अप के लिए नए मोके बनने जा रहे हैं मुझे विश्वाथ है कि ये नई शुरुवात हमारी युवापीडी को एड़वांस टेकनलोजी जॉब से जुड़ने की नई अपर्चुनिटिज देगे साथ यो आपको याद होगा लाल के लिए से मैंने कहा था यही समय है सही समय है जब हम इस भावना के साथ नीतियां बनाते हैं निर्णे लेते हैं तो नतीजे भी मिलते हैं भारत अब पुरानी सोच और पुरानी एप्रोच यह छोड़ चुका है बहुत आगे निकल गया है भारत अब तेज गती से दिर्णे ले रहा है नीतिया बना रहा है हम पहले ही सेमी कंड़क्टरन मेनुफेक्टरिंग में कई दसक हो चुके हैं लेकिन अब हमें एक पल भी घवाना नहीं है और अब ऐसा नहीं होगा भारत ने सबसे पहले साथ के दसक बे सेमी कंड़क्टरन मेनुफेक्टरिंग का सपना देखा था इस बारे में सोचा था लेकिन इस सपने के बाद भी इस सोच के बाद भी तब कि सरकारे उन अवसरों का लाब नहीं ले पाई इसके सबसे बड़े कारण थे इच्छा शक्ती की कमी अपने संकल्पों को सिद्धी में बदलने के लिए प्रयास की कमी और देश के लिए दुरगामी फैसले लेने की ख्षमता की कमी इस वज़े से बर्षों तक भारत का सेमी कंड़क्टर बनाने का सपना बस सपना ही रह गया उन दसकों में जो लोग सरकार में रहे वो भी सोते थे करे जल्दी क्या है समय आएगा तब हो जाएगा सरकारों को लगता था कि ये तो भविश्की जिरुरत है इसका समाग जाना भी क्यों करना वो लोग देश की प्राइवरिटीज को भी बैलेंस नहीं कर पाएगे देश के सामर्ता को भी समझ नहीं पाएगे उन लोगों को लगा कि भारत तो गरीब देश है भारत सेमी कंड़क्टर और मेनिपैचरी जैसी हाइटेक चीज़ को कैसे मैनेज कर पाएगा वो लोग भारत की गरीबी की आड़ में आधूनिक जरुद के ऐसे हर इन्वेस्टमेंट को नजर अंदाज करते रहे वो हजारों करोड के घोटाले कर लेते से लेकिन सेमी कंड़क्टर मेनिपैचरी निपर हजारों करोड के इन्वेस्ट नहीं कर पाएगे ऐसी सोच के साथ किसी देश का विकास नहीं हो सकता इसलिए हमारी सरकार फार्वर्ड लुकिंग सोच और फीचरिस्टिक एप्रोच के साथ काम कर रहे हैं आज हम सेमी कंड़क्टर मेनिपैक्टिरिंग में उन एम्बिशन के साथ बढ़ रहे हैं जो विक्ष्री देशों के साथ कम्पिट कर सकते हैं हमारे देश की सारी प्राफिक कांका भी ध्यान रखा है एक तरफ हम गरिवों के पक्के घर पनवा रहे हैं तो दूसरी तरफ भारत रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए भी लाखो करोड रुपे खर्च कर रहा है एक तरफ हम विश्व का सब चे बड़ा सेनिटेशन मुवमेंट चला रहे हैं वहीं दूसरी और तरफ में सेमिकंड़क्टर मेनिफेक्टरिंग पर भी आगे बढ़ रहा है हम एक तरफ देश में तेजी से गरी भी कम कर रहे हैं और दूसरी तरफ भारत में आधुनिक इंफ्रास्रक्टर का भी निर्माण कर रहे हैं देश को आत्मन निर्भर भी बना रहे हैं सिर्फ 2024 में ही अब तक 12 लाग करोड रुपे से जाड़ा की योजनाओं का सिलान्यास और लोकाटन कर चुका है कल ही हमने फोखन में 21 सदी के भारत के आत्मन निर्भर डिफन सेक्टर की जाकी दिन थी वो दिन पहले ही भारत में दो दिन पहले ही भारत में अगनी फाइव के रुपे भारत को दुनिया के एक्सलोजी क्लब में शामिल होते देड़ा दो दिन पहले ही देश की खेती में ड्रोन करांती की शुरुआत हुई नमो ड्रोन दिदी योजना के तैत हजारों ड्रोन महिलाओं को सौंपे गई है गगनियान को लेकर भी भारत के तैयारी और तेज हुई तैजी आई है हाल में ही देशने को अपना पहला मेड इन इंडिया फास ब्रीडर नुकलियर रियक्टर मिला है यह सारे प्रयास यह सारे प्रोजेक्स भारत को विश्शित होने के लक्ष के और निकट ले जा रहे है तेज गती से ले जा रहे है और निश्शित तोर पर आज के इन तीन प्रोजेक्स की भी इसमें बड़ी भूमिका होगी और सात्यों आप जानते हैं आज चामरों तरफ एयाई की भी उतनी ही चर्चा है भारत की टरेंट आज एयाई की दुनिया में उसका बहुत बड़ा दबदबा है आपने देखा होगा पिछले एक दो सब्ता से मेरे जितने भी भाषन होते हैं कुछ युवा नवजवान मेरे पास आए उन्होंने कहां साब हम आपकी एक एक बात हर बाशा में गाउं गाउं पहुचाना चाहते हैं उन्होंने एयाई टूल का उप्योग किया और आज मेरा हर बाशन आप अपनी अपनी भाषा में कुछी समय के बाद सुनना शुरू कर कि यह का कमाल कि यह मेरे देश के नवजवान कर रहे हैं और मैं तो ऐसे नवजवान टीम का अभारी हूं तो उन्हांने मेरे लिए इतना बढ़िया के जनरेटेड मेरी स्पिचिज को मेरे भाषनों को हिंदुस्तान की सभी भाषाओं में इंटर्प्रेटेशन के साथ पहुंचाने का जो प्रयास किया है मिरे लिए बड़ा अनुन का खुशी का विशे बना है और देखते ही देखते हैं सभी विएन लेंगवेजिस में भी हमारी बात यह ही के मात्यम से पहुँचेगी कहने का तत्पर यह हैं कि भारत के नवजवा के लिए बहुत बड़ा आउसर लेकर आया है साथ एक बार फिर मैं आप सभी को बहुत बहुत शुक्वावनाई देता हूं और मैं हमनता जी कि इस बात से बहुत सहमत हूं कि नौर्थ इस में कभी किसी ने सोचा नहीं था कि इतने बड़े इनिशिटिव लिए जा सकते हैं हमने ये ताइक है और मैं तो मानता हूं साओथ इसे एशिया किसे के साथ घुडा बड़ रहा है तो मेरा नौर्थ इस साओध इस एशिया के साथ जुडने का सबसे बड़ा ताकतवर खेत्र बनने वाला है मैं साब साब इसको देख रहा हूँ और मैं इसकी शुरुवात देख रहा हूँ तो मैं आसाम के लोगों को नौर्थ इसके लोगों को अज सबसे ज़्यादा सुब कामना देता हूँ सबसे ज़्यादा बदाई देता हूँ साथियों आप सब ऐसे ही भारत की प्रगती को एक नई शक्ति देने के लिए जुड़ते रहिए आगे बढ़ते रहिए मोदी की गारंटी आपके लिए है आपके भविष्य के लिए है आपको साथ देने के लिए है बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद मोहदे